राधे राधे एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग आंवला नवमी की बहुत ही सरल पूजा विधि देखने वाले हैं। कार्तिक का महीना भगवान विष्णु को अति प्रिय है और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को आंवला नवमी आती है। इस दिन आंवला वृक्ष की पूजा से, आंवला वृक्ष दान से भगवान विष्णु अति प्रिय होते हैं और आज के दिन आंवला का दान महादान माना जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आंवला नवमी वाले दिन आंवला वृक्ष का पूजन किया जाता है। आप मंदिर वगैरह में जाके भी कर सकते हैं या आप चाहें तो अपने घर पे भी कर सकते हैं। पर अगर आप बड़े वृक्ष की पूजा करते हैं तो उसका फल अधिक होता है, लेकिन किसी भी कारण से अगर आप घर पे पूजन करते हैं तो आप कर सकते हैं। जहाँ भी आप पूजन कर रहे हो अच्छे से वहाँ साफ सफाई कर लें, अच्छे से रंगोली वगैरह बना लें। अगर छोटा गमला है तो उसको उसके ऊपर रखें, चौक पूर लें। तो देखिए यहाँ मैंने साफ सफाई कर ली है। उसके बाद सबसे पहले हम आंवला वृक्ष को सींच देंगे। तो आप अच्छे से जो है एक लोटा भर के जल दें या ज़्यादा भी दे सकते हैं, पेड़ बड़ा है तो। आप चाहें तो अच्छे से रंगोली वगैरह बना लें या इस तरह से आप स्वास्तिक बना सकते हैं। मैंने हल्दी से स्वास्तिक बनाया है। कार्तिक मास में तिल का बहुत विशेष महत्व होता है, तो आप थोड़े से तिल अर्पण कर दें। उसके बाद हम अपनी जोत जोड़ लेंगे। तो दिया आप चाहें तो देसी घी का जोड़ सकते हैं, नहीं तो तिल के तेल का भी आप जोड़ सकते हैं। दिया जोड़ के सबसे पहले हाथ जोड़ लें। उसके बाद हम तिलक कर देंगे पहले हल्दी से, रोली से। आंवला नवमी वाले दिन आंवला वृक्ष पर 108 टिक्की लगाई जाती हैं हल्दी से, रोली से। तो आप 108 भी टिक्की यानी कि बिंदी लगा सकते हैं, नहीं तो केवल आप 8 बिंदी तो ज़रूर से लगाएं। कुछ जगह पे 8 लगाते हैं, कुछ जगह पे 9 लगाते हैं। तो इस तरह से आप रोली से और हल्दी से बिंदी ज़रूर लगा लें। उसके बाद हम कलावा अर्पण कर देंगे। जनेऊ हो तो आप जनेऊ ज़रूर से अर्पण कर दें। पीले रंग का विशेष महत्व होता है भगवान विष्णु की पूजा में, तो हो सके तो पीले रंग का जनेऊ, पीले रंग के फूल आप अर्पण करें, नहीं तो जो आपको मिलते हैं आप वो अर्पण कर सकते हैं। भगवान विष्णु के लिए आप पीले रंग का पटका ले सकते हैं या फिर चुन्नी ले लें, नहीं तो आप सवा मीटर पीला कपड़ा भी ले सकते हैं। साथ ही में आप चाहें तो माता लक्ष्मी के लिए आप साड़ी ले लें या फिर आप कोई चुनरी ले सकते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का भी वास होता है आंवला वृक्ष में। उसके बाद हम फल अर्पण कर देंगे, तो आप कोई भी भोग फल अर्पण कर दें। साथ ही में आप कुछ मिठाई वगैरह, कुछ मीठे का भोग लगा दें। साथ ही में हम कुछ दक्षिणा अर्पण कर देंगे ताकि अगर कोई भी कमी रह गई हो तो वो दक्षिणा से पूर्ण हो जाए। उसके बाद आप परिक्रमा करेंगे, तो आप चाहें तो कलावा बांधकर उससे भी परिक्रमा कर सकते हैं या फिर आप आंवला लेकर भी परिक्रमा कर सकते हैं। परिक्रमा 108 भी की जाती हैं, तो आप 108 कर सकते हैं, 21 कर ले, 31 कर ले, 11 कर ले, नहीं तो कम से कम आप 8 परिक्रमा तो ज़रूर कर लें। तो जितनी भी परिक्रमा आप करना चाहते हैं उतने ही आप आंवला ले लें और एक आंवला रखते रहें आप और भगवान विष्णु का नाम लेते रहें, जाप करते रहें और अपनी परिक्रमा करते रहें।
इस तरह से जो है आप भूलेंगे भी नहीं और आपकी परिक्रमा भी हो जाएगी। और अगर आप ज़्यादा परिक्रमा करना चाहते हैं एक सौ आठ तो फिर आप टॉफ़ी, बादाम, किशमिश कुछ और चीज़ लेके भी परिक्रमा कर सकते हैं। लेकिन आठ आंवले तो आज के दिन आप जो है आंवला वृक्ष में ज़रूर से अर्पण करें, भगवान विष्णु को ज़रूर से अर्पण करें। लेकिन याद रखें कि वो आंवला आप उसी पेड़ से ना तोड़ें जिसकी आप पूजा कर रहे हैं, ना ही उस दिन आप किसी भी पेड़ से आंवला तोड़ें। आंवला नवमी वाले दिन आपको जो है आंवला बिल्कुल नहीं तोड़ने हैं, आंवला वृक्ष में से उनका खंडन नहीं करना है। आप पहले से जो है लेके रख रख सकते हैं। और इस दिन जो है आंवला पत्ता भी नहीं तोड़ा जाता है। कुछ लोग गलती करते हैं, इस दिन पूजन करने के बाद आंवला का पत्ता तोड़ के सटकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। जिस चीज़ की पूजा करते हैं उसी को जो है तोड़ते नहीं हैं, खंडित नहीं करते हैं। उसके बाद यहीं पर बैठकर हम कथा सुनेंगे। तो कथा सुनने के लिए आप हाथ में थोड़े से दाने ले लें, तिल के फूल ले लें। थोड़े से दाने अपने लोटे में डालेंगे, थोड़े से भगवान को अर्पण करेंगे और यहीं पर बैठकर हम कथा सुनेंगे। कथा का वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगा, उसे भी ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। आंवला नवमी वाले दिन आंवला वृक्ष के पास बैठकर ही कथा सुनी जाती है। कथा सुनने के बाद दाने हम यहीं वृक्ष पे अर्पण कर देंगे और आंवला नवमी वाले दिन आंवला वृक्ष से गले मिला जाता है, तो आप गले मिल लीजिएगा। उसके बाद धूप दीप दिखा के हम प्रेम पूर्वक आरती कर लेंगे और हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना कर लेंगे। इस तरह से आप आंवला नवमी की पूजा कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहीं पर बैठकर मुंह भी टालना होता है, कुछ खाना होता है तो कुछ खा के ही उठते हैं। अगर आपने व्रत रखा है तो आप फलहार कुछ खा सकते हैं, नहीं तो अपने घर से आप कुछ भी हलवा, पराठे, पकोड़े कुछ भी बना के ले जा सकते हैं। और पूजा करने के बाद आपको वहीं पर बैठकर उन्हें खाना है, अपना मुंह भी टालना है। तो आप वहाँ मुंह झूठा करके ज़रूर आएँ, पर आप ध्यान रखिएगा कि आपको आंवला वृक्ष से तोड़ के आंवला नहीं खाने हैं। इस दिन आंवला दान करने हैं, आपको खाने नहीं हैं। तो आप अपने बड़े रिश्तों को, सास को, नंद को या किसी भी बड़ों को या मंदिर में आज के दिन आंवला दान करें। आंवला से बनी मिठाई या आंवला का मुरब्बा भी आप दान कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आंवला नवमी की पूजा कर सकते हैं। जो आपने भोग प्रसाद चढ़ाया है वो तो आप चढ़ा रहने देंगे। ये कपड़ा वगैरह आप मंदिर में ही पंडित जी को दे सकते हैं जो आपने चढ़ाया हो। आंवले भी आप उनको दे सकते हैं। अगर कम आंवले हैं तो आप उन्हें दे दें, और अगर आपने 108 आंवले चढ़ाए हैं या किसी और चीज़ से परिक्रमा करी है तो वो जो खाने पीने की चीज़ है वो आप किसी को भी प्रसाद रूप में बांट सकते हैं। दो चार दो चार करके आप किसी को भी दे सकते हैं। और साड़ी वगैरह जो है आप पंडानी को दे दें। और अगर आप घर पे ही पूजा कर रहे हैं तो फिर आप अपने किसी बड़े रिश्ते को या फिर मंदिर में जाके दे के आ सकते हैं। और इस बार क्योंकि इतवार रविवार पड़ रहा है आंवला नवमी वाले दिन, तब आप पूजन कैसे करेंगे? तो देखिए, आप पूजन नहीं करेंगे, आप जल नहीं सींचेंगे और जो है ना आप परिक्रमा नहीं करेंगे, लेकिन आप दीपदान कर सकते हैं आंवला के निमित्त। रविवार वाले दिन भी कोई दिक्कत नहीं है। पूजन आप या तो अष्टमी पे कर ले, एकादशी पे कर सकते हैं या पूर्णिमा पे कर सकते हैं। कार्तिक के महीने में आंवला का पूजन आप किसी और दिन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, लेकिन दीपदान आप ज़रूर से कर दें आंवला नवमी वाले दिन। तो आपको ये सरल विधि कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, और पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जय सिया राम।